ओम गणेशाय नमः, ओम नमः शिवाय। मैं निखिल ज्योतिषाचार्य आप सभी का मेरे चैनल पर पुनः स्वागत करता हूं। आशा करता हूं कि आप सभी स्वस्थ होंगे। महादेव की कृपा आप सभी पर सदा बनी रहे। ये वीडियो मकर यानी कि Capricorn के लिए एक बहुत महत्वपूर्ण वीडियो है, क्योंकि वीडियो है शनि महाराज के राशिफल के बारे में। जी हाँ, शनि महाराज का राशिफल। शनि महाराज के अब केवल 12 महीने करीबन आपके दूसरे भाव में रह गए, यानी कि कुंभ राशि में, जो आपका दूसरा भाव बनती है। मार्च 2024 से मार्च 2025 तक शनिदेव यहीं पर रहेंगे। शनिदेव की एक विशेषता है कि उनको कर्म फलदाता कहा जाता है, उनको न्यायाधीश भी कहा जाता है। तो अगर उनको अपने बुरे प्रभाव देने होते हैं, नकारात्मक प्रभाव देने होते हैं, तो अपने शुरुआती कालखंड में, शुरुआती आधे कालखंड में देते हैं। अब हर व्यक्ति की कुंडली अलग होती है, लेकिन जो भी बुरे फल अगर शनि महाराज को देने होते हैं, बहुत ज़्यादा बहुत कम, कुछ ना कुछ नकारात्मक प्रभाव देते ही हैं, लेकिन बहुत अच्छा भी देते हैं। लेकिन 12 महीने जो ऑलरेडी पूर्ण हो चुके हैं आपके लिए शनि महाराज के दूसरे भाव में, अब शनि देव का एक सकारात्मक रूप भी देखने को मिलेगा। शनिदेव को केवल एक पाप ग्रह, एक नकारात्मक ग्रह नहीं मानना चाहिए। अपने वीडियो के माध्यम से मैं कई बार ये समझाने का प्रयास कर चुका हूं कि बिना शनिदेव के सक्सेस प्राप्त करना अपनी मेहनत के दम पर बहुत मुश्किल हो जाता है। जो व्यक्ति अपने मेहनत के दम पर आगे बढ़ता है, कहीं ना कहीं उनके शनिदेव बहुत प्रबल होते हैं। हाँ, भाग्य अलग चीज़ है, किसी का भाग्य कभी-कभी बहुत प्रबल होता है तो वो भी बहुत आगे बढ़ जाता है, बहुत जल्दी से आगे बढ़ता है, लेकिन अधिकतम लोगों के साथ वो केस नहीं होता। कई लोग अपने परिश्रम से ही आगे बढ़ते हैं, वहाँ पर शनिदेव का बहुत महत्व होता है। इसीलिए शनिदेव के जो अंतिम या अंतिम आधे बारह महीने होते हैं, अंतिम कालखंड जो होता है वो बहुत महत्वपूर्ण हो जाता है, क्योंकि वहाँ पे शनिदेव आपके जीवन को एक नया रास्ता, एक नई दिशा दिखा सकते हैं। शनिदेव को मंद कहा जाता है, ओम मंदाय नमः एक मंत्र है उनका। तो ये उनके सकारात्मक रिजल्ट के बारे में ज़्यादा एप्ट बैठता है कि जब वो अपने पॉजिटिव रिजल्ट देते हैं तो थोड़ी धीरे से देते हैं, थोड़ी डिले से देते हैं शनिदेव के बारे में। लेकिन एक और चीज़ बहुत प्रसिद्ध है कि शनिदेव के दरबार में देर है अंधेर नहीं, यानी कि there is a delay but never a denial. तो शनिदेव अच्छे प्रभाव देते हैं लेकिन थोड़े देरी से देते हैं। और हमें बिल्कुल नहीं भूलना चाहिए कि शनिदेव यहाँ पर अपनी शुभ राशि यानी कि मूल त्रिकोण राशि में है, तो उनकी शुभता बढ़ जाती है। दूसरा, वो आपके स्वयं लग्नेश भी हैं, आपके लग्न के स्वामी हैं, तो आपके लिए कहीं ना कहीं अच्छा प्रभाव देंगे ही, इरिस्पेक्टिव वो कहीं पे भी बैठे। और ये जो मूल त्रिकोण राशि में उनका प्रभाव है, ये इन 12 महीनों के बाद आपको 30 साल बाद मिलेगा, क्योंकि शनि बहुत मंद चलते हैं। तो यहाँ पर दूसरे भाव में बैठकर किन किन चीज़ों में आपको लाभ दिला सकते हैं, किन किन चीज़ों की दिशा बदल सकते हैं, किन किन तरह से आपके जीवन में शुभता और सकारात्मकता और प्रगति ला सकते हैं, यही सब हम इस वीडियो में चर्चा करेंगे। शनिदेव न्यायाधीश है, कर्म फलदाता है, बुरे कर्मों के भी फल देंगे, अच्छे कर्मों के भी फल देंगे। लेकिन ये वो समय है जब ज्योतिष के माध्यम से मैं आपको बताने का प्रयास करूंगा कि आप किन किन चीज़ों में ज़्यादा एफर्ट लगाएं, किन किन जगहों पर आपको कुछ शुभता प्राप्त हो सकती है और उसके दम पर अपने जीवन को आगे बढ़ाएं। इस वीडियो को थोड़ा ऑर्गेनाइज करने के लिए मैंने बारह खंडों, बारह भविष्यवाणियों में इसको बांट दिया है, जिसमें से नौ सकारात्मक होंगी जिनको आप अपने लिए खुशखबरियां भी कह सकते हैं, और तीन चेतावनियां होंगी। और वीडियो के अंत में कुछ उपाय भी बताऊंगा। यदि आपकी लग्न राशि या चंद्र राशि मकर है, दोनों ही गाइडेंस के लिए इस राशिफल को देख सकते हैं। अलग अलग राशिफल पुनः बताऊंगा, नहीं बन सकते टेक्निकली। आ, मेरे हिसाब से लग्न राशि से बहुत सटीकता बैठती है, जिनको नहीं पता लग्न राशि वो चंद्र राशि से भी अवश्य देख सकते हैं। तो शुरुआत करते हैं इस अत्यंत महत्वपूर्ण राशिफल का। शुरुआत करते हैं नौ खुशखबरियों के साथ, नौ सकारात्मक भविष्यवाणियों के साथ। सबसे पहली भविष्यवाणी है कि शनि क्योंकि आपके धन भाव के स्वामी हैं और धन भाव में ही बैठेंगे, बैठे हुए हैं ऑलरेडी, लेकिन अब जैसे मैंने कहा एक सकारात्मक रूप उनका और प्रबल रूप से दिखाई देगा, तो ये बहुत उच्च कोटि का धनयोग बनता है। आ, इसको धनवान योग कहते हैं। केवल धन योग नहीं, धनवान यानी कि धन तो आता ही है, धन बढ़ता है, धन में वृद्धि होती है। दूसरा भाव धन स्थान होता है और शनि स्वयं लग्नेश भी हैं। लग्नेश का भी दूसरे भाव में जाना उच्च कोटि का धनयोग बनाता है। लेकिन यहाँ पर तो शनि अपनी मूल त्रिकोण राशि में, अपनी शुभ राशि में है, और किसी राशि में होते तो मे भी उतना अच्छा प्रभाव नहीं आता। लेकिन क्योंकि शनि महाराज यहाँ पे अपनी शुभ राशि में है, मूल त्रिकोण राशि में है, और इसी के कारण कहीं ना कहीं जो प्रभाव है उनका वो और सकारात्मक दिखेगा धन के मामले में। इसके साथ ही शनि महाराज की जो दृष्टि है दसवीं, वो पड़ेगी लाभ स्थान पर, यानी कि house of income, house of growth, house of expansion. तो मैं कई बार अपनी वीडियो में बता चुका हूं कि जब भी इन दोनों भावों का कहीं भी मेल हो जाए, किसी भी प्रकार से हो जाए, तो वो धनयोग उच्च कोटि का बनता है। तो सबसे पहली भविष्यवाणी यही है कि आपके लिए शनि महाराज धनवान योग बना रहे हैं। और जैसा मैंने इंट्रो में कहा था कि ये तीस साल बाद आएंगे शनि यहाँ पे, तो इस समय का उपयोग कीजिए। धन कमाने में जितना अपना प्रयास लगा सकते हैं उतना लगाइए, क्योंकि अधिकतम चीज़ों में आपको जब धन से संबंधित आप कार्य करेंगे आपको लाभ मिलेगा। यहाँ पर ना केवल शनि धन को बढ़ाते हैं, आपके इनकम के सोर्स खोल सकते हैं नए, क्योंकि लाभ स्थान भी इन्वॉल्व हो गया, यानी कि जिस जगह से आप ऑलरेडी पैसा कमा रहे हैं वहां से तो बढ़ेगा ही, लेकिन यहाँ पर आपको कुछ ऐसा भी करने को मौका मिलेगा जिससे आपकी पैरेलल इनकम या second source of income, third source of income हो जाएगी। आज के समय में यदि आपके पास एक सेकंड सोर्स ऑफ इनकम नहीं है, अनटिल अनलेस कि आप बहुत ही ज़्यादा <clears throat> rich हैं, तो कहीं ना कहीं कभी भी आपके ऊपर कष्ट टूट सकता है, क्योंकि कभी भी कोई बड़ा खर्चा हो गया, कोई अनहोनी हो गई। तो सेकंड सोर्स ऑफ इनकम बहुत इंपॉर्टेंट होती है। आ, कहीं ना कहीं कई लोग ट्राई भी करते हैं लेकिन असफल हो जाते हैं, लेकिन ये वो समय है जब आप अपनी इनकम के सोर्सेज को ग्रो कर सकते हैं। तो पहली भविष्यवाणी यही है कि आपके लिए शनि महाराज धनवान योग बना रहे हैं। <clears throat> सेकंड भविष्यवाणी, शनि जब दूसरे घर में बैठते हैं तो व्यक्ति को आ, क्योंकि आपकी अच्छी राशि में बैठे हैं आपके लिए, तो इसको हम कह सकते हैं कि व्यक्ति की पर्सनैलिटी को भी इंप्रूव करते हैं। जी हाँ, सेकंड भविष्यवाणी यही है कि आपको अपनी पर्सनैलिटी डेवलपमेंट का एक चांस मिलेगा। अब ये ऐसा नहीं है कि सिर्फ केवल यंग लोगों के लिए है, बच्चों के लिए है। कई बार होता है कि हम या तो समय से पीछे छूट जाते हैं या लोग हमसे आगे निकल जाते हैं, हम अपने आप को डेवलप नहीं कर पाते, या फिर समय बदलता है बहुत तेज़ी से। और समय के बारे में तो ये स्पष्ट है कि समय किसी के लिए नहीं रुकता, काल है पचती भूतानी, हर चीज़ को काल यानी कि समय खा जाता है। तो यहाँ पर अपने आप को समय के अनुसार डेवलप करने के लिए, अपनी पर्सनैलिटी को डेवलप करने के लिए, वो किसी भी एरिया में हो, लैंग्वेज में हो, एजुकेशन में हो, आज की डेट में टेक्नोलॉजी के बिना आप आगे बढ़ ही नहीं सकते। कई लोग होते हैं बहुत ज्ञान है लेकिन कंप्यूटर का क ख ग नहीं आता, तो ज्ञान होते हुए भी आगे नहीं बढ़ पाते। और आज के टाइम में कई ऐसे लोग हैं जिनको पास ज्ञान नहीं है लेकिन कंप्यूटर की या फिर टेक, टेक्नोलॉजी की बहुत नॉलेज है, तो कुछ भी बोलकर वो कहीं ना कहीं आगे बढ़ रहे हैं। तो यहाँ पर अपने आप को डेवलप करने के लिए, पर्सनैलिटी डेवलपमेंट के लिए, सेल्फ डेवलपमेंट के लिए ये समय आपका बहुत अच्छा है, बहुत श्रेष्ठ है। और आज का समय हो या आने वाला समय, जो व्यक्ति स्टेगनेट हो गया, जो व्यक्ति आगे नहीं बढ़ा, वो कहीं ना कहीं एक ही जगह पर रह जाएगा और फिर बाद में पछताएगा। तो जो व्यक्ति समय के अनुसार अपने आप को बदलना चाहता है, अपने आप में कुछ भी डेवलपमेंट करना चाहता है, सेल्फ डेवलपमेंट, पर्सनैलिटी डेवलपमेंट, उनके लिए शनि महाराज यहाँ पर बहुत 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 अच्छे प्रभाव देने वाले हैं। तो यही आपकी दूसरी भविष्यवाणी, पर्सनैलिटी या सेल्फ डेवलपमेंट। तीसरी भविष्यवाणी बहुत इंपॉर्टेंट है। दूसरे भाव को वाक यानी कि वाणी का स्थान कहा जाता है। अब इसके कुछ नेगेटिव प्रभाव भी होते हैं, बाद में बताऊंगा, लेकिन एक चीज अवश्य यहाँ पर कही जाती है कि यहाँ पे अगर आ, कुछ पर्टिकुलर ग्रह हो, जैसे बृहस्पति को लग्न में कहते हैं कि वो वाक सिद्धि देते हैं, अधिकतम ज्योतिष आप हो गए, अधिकतम कर्मकांडी पंडित हो गए, या अधिकतम लोग जो गुरु तुल्य माने जाते हैं अपने जीवन में, उनके लग्न में बृहस्पति कहीं ना कहीं होता है, क्या प्रभाव होता है। वैसे ही दूसरे भाव का स्वामी जब शनि है तो ये एक बहुत अच्छी चीज देते हैं कि वाक सिद्धि, यानी कि यहाँ पर और भी दो तीन चीजें इस चीजें से एसोसिएटेड होंगी। वाक सिद्धि यानी कि आप कुछ बोलेंगे वो हो जाएगा। तो ये इसको हम जैसे आज के टाइम में बहुत मैनिफेस्टेशन के नाम से लोग बोलते हैं कि हम जो बोलते हैं, हम लिखते हैं वो हो जाएगा, सोचते हैं हो जाएगा। वैसे ऐसा होता नहीं है, अगर ऐसे होने लग गया तो दुनिया कहाँ की कहाँ पहुँच जाएगी। लेकिन ये समय होता है जब आप कुछ बोलेंगे, कुछ अपने मन में प्लान करेंगे और उसको अपनी वाणी के थ्रू व्यक्त करेंगे, कम्युनिकेट करेंगे, तो वाक सिद्धि हो जाएगी। आप कुछ बोलेंगे यहाँ पे अधिकतम चीज़ें आपके लिए वो पूरी हो जाएंगी। यहाँ पर बस केयरफुल यही रहेगा कि ज़्यादा नेगेटिव किसी के बारे में ना बोले। ज्योतिष जब मैं सिखाता था तब भी, और हमारे गुरुजनों ने भी यही सिखाया है कि कभी भी बहुत नेगेटिव चीज़ नहीं बोलनी चाहिए। हमारे सामने कई कुंडली आती है, हमें पता है कि व्यक्ति नहीं बचेगा, मृत्युशैया पे है, लेकिन कभी भी नहीं बोलना चाहिए कि मृत्यु आपकी हो सकती है, क्योंकि वाक सिद्धि हो जाती है ज्योतिषों की। बुरा बोलते हैं एकदम हो जाता है, और कहीं ना कहीं अच्छे बोलने में भी वो चीज़ें होती हैं। तो इसलिए जितना अच्छा बोलेंगे, जितना नेगेटिव चीज़ें भी बोलनी है तो उसको थोड़ा सा डिप्लोमेटिकली बोलेंगे, थोड़ा सा इस तरह से बोलेंगे व्यक्ति को कष्ट ना हो, तो वो अच्छा होता है। तो यहाँ पे भी आपसे ये कहूँगा कि ज़्यादा किसी के बारे में बुरा मत बोल लीजिएगा, क्योंकि वो चीज़ भी एकदम हो जाएगी। इसके साथ ही ये व्यक्ति के अंदर जो उसकी ऑरेटरी स्किल्स होती हैं, बोलने का तो तरीका होता है प्रोफेशनल लाइफ में, उसको बहुत इंप्रूव कर देता है। तो अगर आप कुछ ऐसे चीज़ में है जहाँ पर आपको बोलना होता है, स्पीचेस देनी होती है, मीटिंग्स करनी होती है, प्रेजेंटेशंस देनी होती है, जो भी है, वहाँ पे आपकी ऑरेटरी स्किल्स बहुत अच्छी होंगी और आपकी वाक्य पटुता भी बहुत अच्छी रहेगी। जहाँ पे आर्ग्यूमेंट्स करने हैं, जुडिशरी में अगर आप सॉरी जुडिशियल सर्विसेज में हैं, लॉ से संबंधित कुछ कार्य करते हैं, वैसे भी कारक होते हैं शनिदेव उनके, तो ये आपके लिए कहीं ना कहीं बहुत आगे बढ़ने का समय है, क्योंकि आपकी वाक्य पटुता की क्षमता अलग ही मुकाम पर रहेगी। तो ये थी आपकी तीसरी भविष्यवाणी की वाक सिद्धि, ऑरेटरी स्किल्स और वाक्य पटुता, इन सब में आपको अच्छा लाभ मिलेगा। चौथी भविष्यवाणी बहुत अच्छी है। मैं कभी-कभी शनिदेव जो दूसरे घर के होते हैं उनको मैं कहता हूँ कंजूस, और ये अच्छी बात है, आज के टाइम में कोई बुरी बात नहीं है। Money saved is money earned, ये बहुत ऐसे अच्छे अच्छे बातें जिन्होंने धन के मूल्य को समझा है वो कह के गए हैं that money saved is money earned. तो यहाँ पर शनिदेव कंजूस योग बनाते हैं एक तरह से, तो व्यक्ति कहीं ना कहीं खर्चा कम करता है और वो सेविंग्स पर बहुत ध्यान देता है, और ये बहुत इंपॉर्टेंट है स्पेशली आज की जनरेशन में। सैलरी बीस हज़ार है और फ़ोन डेढ़ डेढ़ लाख के ई एम आई पे लेके घूमते हैं। तो यहाँ पर आपको थोड़ा सा एक मौका मिलेगा कि थोड़ा कंजूस बनने का, ऑलरेडी वो प्रभाव आ गया होगा, अच्छी चीज़ है आज के टाइम। हाँ, जो ज़रूरत है, जो मन है वो खर्च कीजिए, लेकिन एक, एक नेसेसिटी भी होती है, उसको भी जा, जा, जान के ही व्यक्ति को धन खर्च करना चाहिए। शोबाजी में बाकी चीज़ों में तो खर्चा बहुत आराम से हो जाता है। तो यहाँ पर शनिदेव आपको कंजूस बनाएंगे और दूसरे भाव में है तो आपकी इन्वेस्टमेंट को बढ़ाएंगे। आपके सामने नए नए इन्वेस्टमेंट के ऑप्शंस आ सकते हैं, कोई भी हो, कहीं से स्टार्ट करना चाहिए। और जो यंग बच्चे हैं उनको तो बहुत पहले स्टार्ट कर देना चाहिए, क्योंकि इन्फ्लेशन जो है वो आगे तो आगे बढ़ेगी, कम तो नहीं होने वाली। तो यहाँ पर शनि महाराज आपको कंजूस बनाएंगे, जो कि बहुत अच्छा है आज के टाइम के अनुसार, और आपकी सेविंग्स को, आपके इन्वेस्टमेंट को भी यहाँ पर बढ़ाएंगे। तो ये थी आपकी चौथी भविष्यवाणी। पांचवी भविष्यवाणी बहुत इंपॉर्टेंट है।
दूसरे भाव के शनि व्यक्ति को मानसिक दृढ़ता देते हैं, यानी कि उसकी जो संकल्प शक्ति है, जो इच्छा शक्ति है, वो बहुत प्रबल हो जाती है। मानसिक दृढ़ता, मानसिक दक्षता, प्रबल इच्छा शक्ति, ये दूसरे भाव के शनि अवश्य देते हैं। ये भी एक विद्या का स्थान है। वैसे हम पंचम को वैसे स्टडी से एसोसिएट करते हैं, दूसरा भाव भी कहीं ना कहीं थोड़ा बहुत विद्या से एसोसिएट है, क्योंकि पंचम का केंद्र भाव है और यहाँ पे भी ज्ञान का कहीं ना कहीं एक व्यक्ति को बोध होता है। यहाँ से अष्टम को भी देखते हैं जो अपने आप में गुप्त ज्ञानों, गुप्त विद्याओं का स्थान है। लेकिन यहाँ पर जब हम बात करें तो आपकी मानसिक दृढ़ता बहुत इंप्रूव हो जाएगी। कई लोग ऐसे होते हैं जिनके पास दुनिया भर का टैलेंट होता है <clears throat> लेकिन मानसिक संकल्प शक्ति नहीं होती। कई मैं ऐसे लोगों को जानता हूँ उनके पास बहुत कुछ है, बहुत कुछ मतलब कि कोई ना कोई स्किल्स है। एक मेरे क्लाइंट है, बहुत पहले से मैं उनको जानता हूँ, तबला वादक, बहुत अच्छे तबला वादक है, लेकिन मैं उनको कब से बोल रहा हूँ कि आप कुछ आज, आज की डेट में इतने लोग ऑनलाइन आ रहे हैं, आप आइए, आप बहुत पॉपुलर होंगे। नहीं मानते। क्यों? सोचते हैं, दो दिन प्लान बनाते हैं, तीसरे दिन ड्रॉप कर देते हैं, क्योंकि वो मानसिक दृढ़ता नहीं है। तो ये वो समय है जब व्यक्ति के अंदर मानसिक दृढ़ता आती है, मानसिक संकल्प शक्ति आती है। जो व्यक्ति सोचता है उसको इम्प्लीमेंट करता है, ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है। आइडियाज तो दुनिया भर के लोगों के पास होते हैं, उससे लाभ कौन उठा पाता है, उसको इम्प्लीमेंट कौन कर पाता है, बहुत कम लोग, और वही लोग सफलता की सीढ़ी पर पहुंचते हैं। तो यहाँ पे आपकी पांचवी भविष्यवाणी ये है कि आपकी मानसिक दृढ़ता, मानसिक दक्षता और प्रबल इच्छा शक्ति सब में वृद्धि होगी। इसके दम पर, इसके बेसिस पर आप अपने जीवन को ऊंचाइयों तक लेकर जा सकते हैं। ये स्टूडेंट्स के लिए भी बहुत अच्छा है कि स्टूडेंट्स को भी यहाँ पर उनके जो फोकस है, उनका जो एजुकेशन है, उनकी जो ऑडिटरी स्किल्स कहिए जो मैं पहले बता चुका हूँ, या रिटेंशन पावर कहिए, सब में वृद्धि होगी। तो स्टूडेंट्स के लिए भी कहीं ना कहीं ये बहुत अच्छा है। ये थी आपकी पांचवी भविष्यवाणी। छठी भविष्यवाणी ये है कि दूसरे घर के शनि एक तो धार्मिक आस्था थोड़ा बढ़ाते हैं, दूसरा सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है कि यहाँ पर शनि बैठकर आपको अच्छे कार्यों में, जिसमें स्पेशली धार्मिक कार्य भी आते हैं और बाकी भी आते हैं, उसमें डोनेट करने का मौका देते हैं, यानी कि अपने हाथों किसी का भला करने का अवसर देते हैं। वो आप किसी चैरिटेबल ऑर्गेनाइजेशन में देते हैं। यहाँ पर पर्टिकुलर बोला जाता है कि आ, किसी धार्मिक जगह पर आपको कुछ अच्छा करने का मौका मिल सकता है। कुछ शास्त्र कहते हैं दूसरे घर के शनि, नवम घर के शनि, बहुत हद तक पंचम के शनि भी व्यक्ति के हाथों मूर्ति की प्रतिष्ठा या मंदिर की प्रतिष्ठा करवाते हैं। अब इसका मतलब आज के टाइम में ये हुआ कि आपके द्वारा कोई किसी मंदिर में डोनेशन हो सकती है, कोई मंदिर आपके आसपास बन रहा है वहाँ पर आप डोनेट कर सकते हैं, कोई धार्मिक स्थल बन रहा है, और करना भी चाहिए। हम सनातनी हैं, ये हमेशा से हमारा धर्म रहा है कहीं ना कहीं कि अगर कुछ भी धर्म का कार्य है उसमें अपना जितना बन पड़े, ऐसा नहीं कि बहुत ज़्यादा आप करें, जितना आपका बन पड़े उतना करना चाहिए। तो ये वो समय है जब आपको किसी धार्मिक कृत्य के लिए या किसी और अच्छे कृत्य के लिए भी डोनेट करने का अवसर प्राप्त होगा और वो भी कहीं ना कहीं आपका धर्म ही है और उस धर्म के जो फल भी हैं वो बहुत अच्छे मिलते हैं। तो ये थी आपकी छठी भविष्यवाणी। अब चलते हैं सातवीं भविष्यवाणी की तरफ। सातवीं भविष्यवाणी है कि आपको भू संपत्ति, प्रॉपर्टी, फिक्स्ड एसेट्स, इनका लाभ प्राप्त हो सकता है। आ, कारण क्या है? दूसरा भाव वैसे भी वेल्थ का है, गेन्स का है, और ये स्थान जो है चौथे भाव से जो प्रॉपर्टी का स्थान है उससे लाभ स्थान बन गया। इसका मतलब क्या हुआ कि पहला, आपको प्रॉपर्टी से कुछ लाभ हो सकता है। अब प्रॉपर्टी से लाभ किस तरह से हो सकता है कि आपकी कोई प्रॉपर्टी खाली पड़ी थी, आपका कोई एक्स्ट्रा प्रॉपर्टी थी खाली पड़ी थी, रेंट पे नहीं चल रही थी, वो रेंट पर यहाँ पर चढ़ सकती है बहुत आराम से। दूसरा, आपकी कोई प्रॉपर्टी थी, आप उसको बेचना चाहते थे, तो बहुत अच्छे मूल्य पर, बहुत अच्छे प्राइसेस पर वो आपकी प्रॉपर्टी बिक सकती है। तो ये भी हुआ प्रॉपर्टी से लाभ। प्रॉपर्टी का भी लाभ हो सकता है क्योंकि चौथे भाव के स्वामी अपने से ग्यारहवें में है, यानी कि आपको नई प्रॉपर्टी खरीदने का अवसर भी मिल सकता है। और क्योंकि यहाँ से शनिदेव अष्टम को भी देख रहे हैं, यानी कि वसीयत आदि से और एंसेस्ट्रल प्रॉपर्टी से भी आपको लाभ हो सकता है, कुछ ना कुछ इन जगहों से भी आपको प्राप्त हो सकता है। तो ये थी आपकी सातवीं भविष्यवाणी, एंसेस्ट्रल प्रॉपर्टी, अपनी प्रॉपर्टी, इन सब जगहों से आपको कुछ ना कुछ लाभ प्राप्त होगा। आठवीं भविष्यवाणी बहुत इंपॉर्टेंट है। देखिए, मैं कई बार समझा चुका हूं कि दसवां भाव है करियर का, और दसवें से त्रिकोण स्थान दो छः दस, ये अर्थ त्रिकोण कहे जाते हैं, दो छः दस। तो ये स्थान बहुत इंपॉर्टेंट है करियर के लिए। और ये शनि महाराज करियर के, यानी कि जो लोग जॉब करते हैं, सर्विस करते हैं, उनके कारक हैं। बिजनेस के कारक बृहस्पति और बहुत हद तक बुध भी हैं, लेकिन यहाँ पर जो सर्विस करते हैं, इसलिए अधिकतम आप पाएंगे जो बहुत अच्छी जगह पर अपने करियर में पहुंचे हैं, एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विसेज में बहुत शनि का महत्व है। अधिक मेरे पास कई कुंडलियां हैं जहाँ पे लोग बहुत अच्छे पोजीशंस पे हैं, तो शनिदेव का कहीं ना कहीं इन सब स्थानों पर कुछ ना कुछ योगदान होता है। तो यहाँ पर सबसे पहली बात कि शनि दूसरे घर में है जो दसवें से पंचम है, यानी कि करियर में अपने नॉलेज को बढ़ाने का समय, करियर में अपने स्किल्स को बढ़ाने का समय, करियर में अपनी क्रिएटिविटी को बढ़ाने का समय। तो करियर में अपग्रेड आपके यहाँ पे हो सकता है किस प्रकार से, करियर की नॉलेज को गेन करके। किसी भी आप एरिया में हो, आप किसी भी आ, आ, एरिया में काम करते हो, उसमें कहीं ना कहीं आगे बढ़ने की गुंजाइश हमेशा रहती है। कुछ एरियाज में खैर नहीं होती, लेकिन अधिकतम एरियाओं में आज के टाइम में आप अगर अपने आप को अपग्रेड करते हैं, अप टू डेट रखते हैं, कुछ स्किल अर्जित करते हैं। IT हो गया, मेडिकल फील्ड्स हो गई, बहुत फील्ड्स, एजुकेशन हो गई। समय के साथ सीखते रहिए तो आपको करियर में आगे बढ़ने के मौके मिलेंगे। और ये वही समय है क्योंकि दसवें से पंचम, यानी कि इसकी इसकी नॉलेज, इसके एजुकेशन, इसके क्रिएटिविटी का स्थान बना। तो अपने करियर में एजुकेशन, क्रिएटिविटी, नया कुछ सीख कर स्किल डेवलपमेंट, इन सब चीज़ों से आप अपने करियर को बहुत आगे लेकर जा सकते हैं। और दूसरा, क्योंकि शनिदेव धनस्थान में है ही, ये दसवें भाव से पंचम है, लक्ष्मी स्थान बना दसवें स्थान का, और अपने आप में अर्थ त्रिकोण है, यानी कि जो लोग जॉब करते हैं उनकी सैलरी भी कहीं ना कहीं इस वर्ष बहुत ज़्यादा बढ़ सकती है इन बारह महीनों में। ये थी आपकी आठवीं भविष्यवाणी। और नवी भविष्यवाणी ये है, क्योंकि ये कुटुंब स्थान है, कुटुंबस्थ, कुटुंब स्थान है ये, तो परिवार का परिवार का पूरा पालन पोषण आपके द्वारा हो सकता है, या फिर आप अपने परिवारजनों का स्टेटस बढ़ा सकते हैं, उनका हित कर सकते हैं, उनका कोई बहुत बड़ा लाभ कर सकते हैं। वैसे भी जो मकर वाले लोग होते हैं ये बहुत ऑर्गेनाइज्ड भी होते हैं और बहुत आ, क्या शब्द है, जो अपने फैमिली ओरिएंटेड बहुत होते हैं, मतलब कि अपनी फैमिली के बारे में हमेशा सोचते रहते हैं। हमेशा आप देखेंगे कि इनका एक मन फैमिली के होता है कि इसका उद्धार कैसे करूं, इसको, इनके बच्चे हैं तो हमेशा बच्चों के बारे में सोचते रहेंगे। मे बी वाणी के हिसाब से उतना ना एक्सप्रेस कर पाए, लेकिन हमेशा इनके मन में चिंता चलती रहती है अपने घर वालों के बारे में, भाई बहनों के बारे में, सबके बारे में कहीं ना कहीं इनके मन में चिंता चलती रहती है। एक्सप्रेशन वाइज, क्योंकि शनिदेव की एक नेगेटिव राशि है, ये शनिदेव की एक रूखी राशि है, एक उदासीनता की राशि है। भले लोगों के लिए बहुत अच्छा कर भी दे, लेकिन उतना जताएंगे नहीं, उतना ना ही इनकी वाणी में उतनी मधुरता झलकती है, तो उसका श्रेय इनको कभी-कभी नहीं जाता। लेकिन ये अपने कुटुंबजनों के लिए बहुत कुछ करते हैं और ये वही समय है जब आपको अपने कुटुंबियों के लिए, अपने घर के लोगों के लिए कुछ बहुत कुछ अच्छा करने को मिलेगा। घर में खुद खुशियाँ लाएंगे, उनको उनका जीवन का उद्धार कर सकते हैं, किसी की जॉब लगवा सकते हैं, किसी की स्टडी में हेल्प कर सकते हैं, और अपनी पूरी फैमिली का पालन पोषण भी करेंगे और उनके स्टेटस को भी इम्प्रूव करेंगे। तो ये थी आपकी नवी भविष्यवाणी। अब तीन नकारात्मक भविष्यवाणियों की बात करते हैं। अब बात करते हैं तीन नकारात्मक भविष्यवाणियों की, दसवीं, ग्यारहवीं और बारहवीं। दसवीं भविष्यवाणी, जैसा मैंने कहा, ओरेटरी स्किल्स तो आपके बहुत अच्छे हो जाएंगे, लेकिन शनि यहाँ पर बहुत कटुभाषी बनाते हैं पर्सनल लाइफ में। स्पेशली जिन लोगों को आप प्यार करते हैं ना, उन्हीं से आप बहुत कड़वा बोलेंगे, अपने दोस्तों से बहुत कड़वा बोलेंगे, अपने रिश्तेदारों से बहुत कड़वा बोलेंगे, अपने बच्चों से बहुत कड़वा बोलेंगे। तभी मैंने अभी थोड़ी देर पहले कहा ना, बहुत अच्छा करते भी हैं लेकिन अपनी वाणी से सब चीज़ पर मिट्टी डाल देते हैं। तो यहाँ पर अपने वाणी की कटुता पर कंट्रोल कीजिएगा, बिल्कुल तो नहीं दूर कर सकते क्योंकि वो स्वभाव है। वैसे भी देखिए शनि यहाँ पे ना भी बैठे होते तो आपके वाणी का, वाणी के स्थान के स्वामी शनि ही बनते हैं। तो एक रूखापन इनकी वाणी में होता ही है, एक कटुता, कटुता भी मैं इसलिए कहूँगा क्योंकि बहुत सत्य बोलते हैं कि जैसे को तैसा ही बोल देते हैं। तभी ये लोग ऑफिस पॉलिटिक्स में भी बहुत मात खाते हैं, क्योंकि ये अपने काम से काम रखते हैं, भैया काम हो गया मैं घर जा रहा हूँ। बाकी ये चीज़ नहीं कर पाते, बाकी जो ऑफिस पॉलिटिक्स जो आज के टाइम में बहुत चलती है वो ये नहीं कर पाते। बहुत स्ट्रेट फॉरवर्ड बोलना भी प्रॉब्लम देता है और यही यहाँ पर कटुवाणी के रूप में भी और प्रबलता उसमें आ रही है। तो यही आपकी दसवीं भविष्यवाणी है कि अपनी कटुवाणी पर जितना कंट्रोल करेंगे पर्सनल लाइफ में उतना अच्छा रहेगा। प्रोफेशनल लाइफ में ये इतना हानि नहीं देगी क्योंकि वहाँ पर कहीं ना कहीं आपके अगर बोलने वाले काम है तो उसमें बढ़त होगी, पर्सनल लाइफ पर इसका बुरा प्रभाव पड़ेगा। ग्यारहवीं भविष्यवाणी, क्योंकि ये मारक स्थान है, सॉरी ये जो दूसरा भाव है इसको मारक स्थान कहते हैं, और शनि यहाँ पर मारक स्थान में बैठे हैं तो ये कई प्रकार के रोग भी देते हैं। आ, सद कहीं ना कहीं जब तक शनि यहाँ पर हैं आपको छोटे मोटे रोग बनते रहेंगे और उससे निकलने का अवसर, रिकवरी का मौका नहीं मिलेगा। तो यही आपकी दसवीं भविष्यवाणी की आपको कई प्रकार के रोग यहाँ पर ग्रसित कर सकते हैं। अब जिनकी दशा अंतर्दशा कोई बहुत नेगेटिव नहीं है उनके लिए कोई बहुत ज़्यादा बुरा नहीं होगा, लेकिन अगर कुंडली में ऑलरेडी बहुत बुरे योग हैं, लग्न आपका बहुत पीड़ित है, यानी कि शनिदेव की कुंडली में बहुत पीड़ित है, लग्न लव तो लग्न के स्वामी बने, लग्न पीड़ित है, यानी कि आपकी अपनी कुंडली में लग्न में कोई वक्री ग्रह है, कोई अस्त ग्रह है, पाप कर्तरी में है आपका लग्न, तो ये सब बताता है कि ये टाइम बहुत कष्टकारी रहेगा। अस्पताल के चक्कर भी लग सकते हैं। और यहाँ पर मेनली जो प्रॉब्लम तंग करती है वो अस्थियों की है, यानी कि हड्डियों की प्रॉब्लम तंग करती है। आंखों, नेत्र विकार होते हैं, डाइजेस्टिव प्रॉब्लम्स होती है और नसों के रोग बहुत तंग करते हैं। ये चीज़ें आपको बहुत तंग यहाँ पर करने वाली हैं, तो हेल्थ वाइज थोड़ा कंसर्न है। और बारहवीं भविष्यवाणी ये है कि आपकी माता जी की सेहत के लिए और आपके पति या पत्नी के सेहत के लिए अच्छा नहीं है। कारण क्या हुआ कि यहाँ पर शनि की, शनिदेव की जो तीसरी राशि, तीसरी दृष्टि है वो चौथे भाव पर है, अपने आप में वो बुरा होता है, और यहाँ पर उनकी नीच की राशि है, यानी कि माता जी को बहुत हेल्थ इश्यूज हो सकते हैं। और क्योंकि सप्तम से अष्टम है, यानी कि पति या पत्नी का कहीं ना कहीं आयु का स्थान बना, वहां पर शनिदेव का होना पति पत्नी को भी रोगी बना सकता है। और ये थोड़ा बहुत मैरिड लाइफ में भी डिस्टर्बेंस ला सकता है, दूरियां, डिटैचमेंट, बहुत संभावना है कि आपका अपने पति पत्नी से एक अटैचमेंट की भावना ही खत्म हो जाएगी अगले आने वाला, हो सकता है ऑलरेडी हो गया हो क्योंकि नकारात्मक रूप पहले उन्होंने ज़्यादा दिखाया होगा, और ये आगे भी चलेगा। तो ये थी आपकी बारहवीं भविष्यवाणी, माता की सेहत, पति या पत्नी की सेहत और मैरिड लाइफ में प्रॉब्लम्स। ये भी आपको शनि महाराज द्वारा थोड़ा सा पीड़ा झेलनी पड़ेगी। अब तीन, सॉरी, अब कुछ उपाय की बात कर लेते हैं। कुछ उपाय की बात कर लेते हैं। आ, सर्वप्रथम आपको, पहले तो आपको दो उपाय करने हैं। पहला उपाय आपको दो मंगलवार करना है। जब भी वीडियो देखें उसके अगले मंगलवार से स्टार्ट कर सकते हैं। सबसे पहले आपको काले उड़द की दाल की खिचड़ी बनानी है सात्विक रूप से, और फिर बजरंग बली को गुलाब के फूल अर्पण करने हैं।
दो घी के दिए, दो सरसों के तेल के दिए अर्पण करने हैं और हर दिए में एक लौंग का दाना हो। फिर खिचड़ी का भोग लगाना है और फिर बजरंग बाण का चार बार पाठ करना है। दूसरा उपाय आपको काली माता के मंदिर में करना है। आपको काली माता के मंदिर में दो शनिवार नारियल अर्पण करके आने हैं। ज़्यादा कुछ नहीं करना, माता के मंदिर जाके प्रणाम करना है और वहाँ पर एक नारियल अर्पण करके आ जाना है। ये दो शनिवार करना है। ये उपाय आप कर लेंगे, आपके लिए अवश्य शनि महाराज अच्छे प्रभाव देंगे। आशा करता हूँ कि वीडियो आपके काम आएगी। चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए। मिलता हूँ अगली वीडियो में, तब तक के लिए ओम नमः।